गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है फिफ्थ ऑफ मार्च 2023 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है Sitender चौधरी और आज चलिए फिर से हम लोग करने वाले हैं कुछ टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशंस। कौन-कौन से टॉपिक रहने वाले हैं? एक टॉपिक रहेगा माइग्रेशन के बारे में। ये मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि साउथ इंडिया में कुछ अनफॉर्चुनेट से इंसिडेंट हो रहे हैं। कुछ लोगों का मानना है कि वो र्यूमर्स हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। सी हॉर्स क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बात करने वाले हैं क्योंकि ये भी न्यूज़ में है। उसके अलावा पिरामिड ऑफ आसाम, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ लगी मुझे और ये हम लोग आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से भी इसको करने वाले हैं और साथ के इसी को साथ में हम लोग यूनेस्को के बारे में भी बात करेंगे। अच्छा लगा मुझे टॉपिक, Prelims के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे ये टॉपिक, आपके यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। कार्बन स्टॉक क्या होता है थोड़ा इसके बारे में बात करेंगे, फॉरेस्ट राइट्स के बारे में बात करेंगे और हमारा जो national commission of schedule caste, schedule tribe and schedule caste है, उसको इससे क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा उसके बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है जी, चलिए तो डिले बिल्कुल भी नहीं करते हैं, सीधा करते हैं काम की बात। और तमिलनाडु से कुछ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हो रहे हैं भैया, और कुछ सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप वगैरह पे कुछ वीडियोस ऐसी फॉरवर्ड हो रही हैं जिसमें ये दिखाया जा रहा है कि जो, जो बिहार से या झारखंड से जो लोग माइग्रेंट वर्कर्स जो तमिलनाडु में काम करने जाते हैं उनको पीटा जा रहा है, उनको मारा जा रहा है। ऐसे कुछ सोशल मीडिया पे आ रही है जिसकी वजह से एक डर का माहौल वहाँ पे बना है और बहुत सारे जो वर्कर्स थे वो वापस जो है अपने होम स्टेट में जा रहे हैं और कुछ लोग जो होम स्टेट में नहीं जा रहे हैं लेकिन वो डर के मारे काम पर नहीं जा रहे हैं, जबकि जो हॉस्पिटैलिटी, रेस्टोरेंट या जो वहाँ की इंडस्ट्री है वो मोस्टली इन्हीं वर्कर्स के ऊपर डिपेंड करती है। ठीक है, ऐसा ऑब्वियसली हम सबको पता है। ठीक है, तो सरकार ने भी कहा है कि भाई अगर माइग्रेंट वर्कर्स चले गए तमिलनाडु से तो तमिलनाडु की इंडस्ट्री जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वर्कर्स ही नहीं है वहाँ पे लोकल। तो तो ये सब चीज़ें हो रही हैं। तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर स्टालिन, और तो स्टालिन जी ने you know आश्वासन दिया है कि ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। अगर बाई चांस कोई हल्का फुल्का इंसिडेंट कहीं पे हुआ है तो उसको हम लोग देख लेंगे, आ, लेकिन ये ज़्यादातर र्यूमर्स हैं, एक डर का माहौल बनाने की जानबूझ के यहाँ पे कोशिश की गई है। और देखिए ये पुलिस भी समझाने की कोशिश कर रही है कि आपको पूरी तरह से प्रोटेक्शन मिलेगा, वो सारी चीज़ें। ठीक है, तो ये सब वहाँ पे जो है अनफॉर्चुनेट सा चल रहा है इंसिडेंट। और ऐसा महाराष्ट्र में भी देखा गया था, एक समय था, अभी तो खैर नहीं है महाराष्ट्र में, but there was a time जब गो बैक बिहारी इस तरह के अनफॉर्चुनेट से जो है उन्होंने स्लोगन्स वो लोग चला रहे थे एंड ऑल that, right. तो ये गलत चीज़ है। As a being a citizen of India and we also have a fundamental right कि हम लोग कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। As a country it's a single unit, आप कहीं पे जाके भी काम कर सकते हो। ठीक, और हमें वर्कर्स चाहिए, ऐसी बात नहीं है कि भाई आपके पास जो है पहले वर्कर्स बहुत ज़्यादा थे और ज़्यादा आ गए हैं, ऐसी बात भी नहीं है। यू नीड वर्कर्स, आपको काम करने के लिए अनस्किल्ड वर्कर्स चाहिए, स्किल्ड वर्कर्स भी चाहिए। अगर आपके पास लोकली नहीं है तब बाहर से मंगा लो। ऐसा सब लोग करते हैं, अमेरिका ऐसा करता है, ब्रिटेन ऐसा करता है, फ्रांस ऐसा करता है, हर कंट्री करती है। अगर नहीं है, आप लोकली प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हो तो बाहर से मंगवाओ, तो ऐसे तो इकोनॉमी चलती है ना। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं, थोड़ा आपको पता होना चाहिए। माइग्रेशन की जब हम लोग बात करते हैं, लोगों की मूवमेंट की बात करते हैं, आ, तो देखिए यहाँ पे यूजली जो नॉर्थ सेंट्रल इंडिया है, यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा है इंडिया से एवरेज से, तो डेफिनेटली यहाँ से जो है ज़्यादा लोग बाहर जाते हैं काम की तलाश में, है ना, अपनी इकोनॉमिक स्टेटस को इम्प्रूव करने के लिए। गुजरात की तरफ जाते हैं, हरियाणा पंजाब की तरफ जाते हैं। हरियाणा पंजाब की तरफ तो you know ग्रीन रेवोल्यूशन जब हुआ तो उसके बाद से जाना शुरू हो गए। गुजरात महाराष्ट्र तो ऑलरेडी इंडस्ट्रियलाइज्ड स्टेट हैं, तो वहाँ पे जाते हैं यूजली अनस्किल्ड वर्कर्स, ठीक है। अनस्किल्ड की बात करो, स्किल्ड की बात नहीं करो। स्किल्ड वर्कर्स तो ऑफकोर्स जैसे आपका चेन्नई, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु, ठीक है, दिल्ली, यहाँ पे स्किल्ड वर्कर्स ज़्यादा जाते हैं। अनस्किल्ड भी जाते हैं बट स्किल्ड वर्कर भी जाते हैं। तो जब हम लोग माइग्रेशन की बात करते हैं तो न्यूज़पेपर वगैरह में कुछ टर्म्स आपको बहुत फ्रिक्वेंटली सुनने को मिलती होंगी। माइग्रेशन तो समझ सीधी सी बात होती है, movement of the people from one place to another place, उसे तो हम लोग माइग्रेशन कहते हैं। इमिग्रेशन और एमिग्रेशन, ये दो वर्ड आपको सुनने को मिलते होंगे। इमिग्रेशन का मतलब होता है इनकमिंग और एमिग्रेशन का मतलब होता है आउटगोइंग। समझ रहे हो? अगर इंडिया में कोई आदमी अगर यूएसए से आ रहा है तो इंडिया के लिए वो इमिग्रेंट है क्योंकि वो इंडिया की तरफ आ रहा है, लेकिन यूएसए की की तरफ से वो एमिग्रेंट है क्योंकि यूएसए से वो बाहर जा रहा है, ठीक है। ई मतलब एक्सटर्नल, अब ये याद रख सकते हो जो बाहर जाए। ई मतलब इनकमिंग, तो आप एक थोड़ा याद रखना है। डायस्पोरा क्या होता है? डायस्पोरा के अंदर हमारे जो है नॉन रेजिडेंट इंडियंस आते हैं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन्स आते हैं, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया आते हैं। हालांकि सरकार ने अभी तो ये प्रोविजन खत्म कर दिया है, सीधा ओसीआई कार्ड बना दिया गया है, ये वाला प्रोविजन खत्म करके दोनों को मर्ज कर दिया। बट स्टिल जो इंडियंस बाहर रहते हैं उसे हम लोग डायस्पोरा कहते हैं। आ, या उनके पेरेंट्स बाहर रह रहे होंगे, उनके ग्रैंड पेरेंट्स बाहर रह रहे होंगे, उन सबको हम लोग यहाँ पे इंक्लूड करते हैं, ठीक है, जहाँ से हमें खूब सारा रेमिटेंस भी आता है, वो सब चीज़ें हैं। तो माइग्रेशन होता क्यों है, what are the causes? Migration होने के दो कारण होते हैं, एक होता है पुश फैक्टर, एक होता है पुल फैक्टर, ठीक है। अब किसी दुकान के अंदर आप जाते हो तो वहाँ पे शीशे का गेट लगा नहीं होता है, गेट के सामने लिखा होता है पुश एंड पुल, तो यानी कि वहाँ से उसके अंदर एंट्री करने के लिए आपको पुश करना पड़ेगा और वहाँ से बाहर आने के लिए आपको पुल करना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे ही होता है। तो आपको जब किसी भी जगह पे जाना होता है तो वहाँ पे कुछ पुश फैक्टर भी काम कर रहे होते हैं, कुछ पुल फैक्टर भी काम करने होते हैं, इसलिए वो डोर ओपन रहता है, तो आप वहाँ पे आराम से जा सकते हो, आ सकते हो। पुश फैक्टर जो आपको धक्का मारते हैं, बाहर की तरफ भेजते हैं, पुल फैक्टर जो आपको अंदर की तरफ खींचते हैं, और ये और ये दोनों साइमल्टेनियसली काम करते हैं, एक साथ काम करते हैं, बैक टू बैक।
जैसे अगर बात करें, जैसे मान लो आप मेरा एग्जांपल दीजिए, ठीक है, जैसे मैं कुरुक्षेत्र में हूँ और जैसे अगर मुझे दिल्ली जाता, मैं दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, तो कुछ ऐसे फैक्टर रहे होंगे दिल्ली में जो मुझे अपनी तरफ खींच रहे हैं, कुछ ऐसे फैक्टर रहे होंगे कुरुक्षेत्र में जो मुझे यहाँ से बाहर भेज रहे हैं, पुश कर रहे हैं, यहाँ से धकेल रहे हैं दिल्ली की तरफ। तो दोनों फैक्टर एक साथ काम करते हैं। तो जब हम माइग्रेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ कई सारे इंपॉर्टेंट रीजंस होते हैं। यूजुअली माइग्रेशन कहाँ से कहाँ होता है? जो लेस डेवलप्ड रूरल एरियाज होते हैं या जो छोटे छोटे सेमी अर्बन एरियाज होते हैं जहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होती है, यहाँ पे अपॉर्चुनिटी नहीं है क्योंकि scarcity of the cultivable land भी है वहाँ पे। अब यार किसी के पास मान लो एक बीघा ज़मीन है, डेढ़ बीघा ज़मीन है, बड़ी फैमिली है, तो वो उसमें सर्वाइव थोड़ी ना कर पाएंगे, ज़मीन ही नहीं है। और अगर मान लो किसी के पास ज़मीन है भी लेकिन वो फर्टाइल नहीं है, उस पर भी आप क्या कर लोगे? इस तरह चीज़ों में, क्योंकि आपके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह नहीं है, ठीक है, आपके एरिया में lack of better education opportunity, मतलब अपॉर्चुनिटी ऑफ एजुकेशन भी नहीं है आपके पास, ये सारे फैक्टर जो हैं वो आपको बाहर की तरफ पुश करते हैं कि आप जाइए, दिल्ली में जाइए, मुंबई में जाइए, पैसा कमाइए, फैमिली के लिए को सपोर्ट करिए, क्योंकि आपके पास यहाँ ना यहाँ पे जॉब है, ना आपके पास ना एजुकेशन है, ना आपके पास बिजनेस है, ना आपके पास एग्रीकल्चर लैंड है, तो भैया करोगे क्या? ऊपर से यहाँ पे क्राइम भी इतना ज़्यादा है, तो जाइए आप आराम से। ये सब होते हैं। और इंडिया में जो सबसे ज़्यादा माइग्रेशन होती है वो मैरिज की वजह से होती है, महिलाओं की मैरिज की वजह से होती है, क्योंकि अपना घर छोड़ के फिर वो अपने हस्बैंड के साथ कहीं शिफ्ट हो जाती हैं। That is one thing. ऐसे ही पुल फैक्टर, जैसे मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु, चेन्नई दूसरी बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, पुल फैक्टर, क्योंकि उनको अनस्किल्ड वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होती है, राइट, क्योंकि वहाँ पे फैक्ट्रीज होती हैं, फैक्ट्रीज के अंदर कौन काम करेगा, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा होता है चौबीस घंटे, तो उनको स्किल्ड और अनस्किल्ड दोनों की रिक्वायरमेंट होती है, तो इसलिए उनको अपनी तरफ खींचते हैं। सिटीज़ में आप जाते हो, आपको पास ज़्यादा बेटर एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, आप बढ़िया बढ़िया स्कूल्स होते हैं वहाँ पे, आपके पास बढ़िया बढ़िया मेडिकल फैसिलिटीज़ होती हैं वहाँ पे, आप आराम से जाके अपने जो भी आपको हेल्थ इश्यूज़ हैं आप वो सब सोल्व कर सकते हो। सिक्योरिटी भी काफ़ी अच्छी रहती है as compare to rural areas अगर देखा जाए ओवरऑल तरीके से, खासकर if you belong to a particular caste और पर्टिकुलर रिलीजन, जिसके बेसिस पे अगर आपको रूरल एरिया में डिस्क्रिमिनेशन होता है, अर्बन एरियाज में डिस्क्रिमिनेशन कंपेरेटिवली कम होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बिल्कुल एब्सेंट होता है, बट कंपेरेटिवली कम होता है अर्बन, रूरल अर्बन एरियाज़ में वो सब चीज़ें, है ना। आपके बच्चे को बेटर अपॉर्चुनिटी मिलती है, वो सब चीज़ें, तो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हाई होता है क्योंकि आपकी सैलरी इंक्रीज हो जाती है। इश्यूज़ हैं वहाँ पे भी, ऐसी बात नहीं है, जो हम लोग डिस्कस करते भी हैं time to time, but yes these are some of the pull factors also, ठीक है, जो इस तरह की चीज़ें काम करते हैं। तो माइग्रेशन के कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट भी होते हैं, कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी होते हैं, ठीक है। पॉजिटिव इंपैक्ट तो वही होता है कि भैया डिमांड और सप्लाई पूरी हो जाती है।
ठीक है, अगर किसी को मतलब वर्कर्स चाहिए तो ठीक, ठीक है, ठीक है भैया आपको चाहिए तो उधर से आ जाते हैं वर्कर्स। स्किल डेवलपमेंट होता है, migrant enhance the knowledge and the skill of the migrant through interaction with the outside world. Skill change होते हैं, कल्चर चेंज होता है, क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होती है, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हाई होता है, पॉवर्टी जो है वो रिड्यूस होती है, है ना। सोशल लाइफ इंप्रूव होती है, जिसकी वजह से जो मतलब आप एक नई जगह पे जाते हो, वहाँ का कल्चर सीखते हो, कस्टम सीखते हो, लैंग्वेज सीखते हो। अ, जैसे अगर आप पंजाब में जाएंगे, अ, तो जो, अ, बिहार या झारखंड से वहाँ से एग्रीकल्चर जो लेबरर्स गए हुए हैं काफ़ी लंबे समय से, अगर आप उनके बच्चों को देखो, देखोगे तो वो सब पंजाबी बोलते हैं, ठीक है, पंजाबी बोलते हैं, उनका कल्चर, खाना पीना सब एक लगभग, अब वो लिट्टी चोखा नहीं खा रहे हैं, वो लोग पराठा खा रहे हैं। ये मैंने देखा अपने हाथों से, अपने आंखों से देखा है, पराठा खाते हैं, वहाँ का फूड कंज्यूम करते हैं। तो आप एक नया कल्चर सीखते हो, आप वहाँ की लैंग्वेज सीखते हो, उसके कस्टम सीख जाते हो, तो ये इससे पूरे सोसाइटी एनहेंस होती है, कल्चर इम्प्रूव होता है, है ना, वो सारी चीज़ें हैं। तो और जो नेटिव लोग हैं उनके ऊपर भी बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, उनके एक्स्ट्रा इनकम आती है, है ना। भाई बाहर से लोग आएंगे, वो रेमिटेंस लेके आएंगे, वहाँ से रेमिटेंस आएगा, नई टेक्नोलॉजी आएगी, नए नए काम धंधे आएंगे, बहुत इम्पैक्ट होता है। इसलिए तो यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज इतना ज़्यादा बाहर से स्किल लोगों को इंपोर्ट करते हैं, मतलब मंगवा बुला बुलाते हैं उनको, ताकि उनकी लोकल इकोनॉमी बढ़े, बढ़ती है, उससे कम नहीं होती है। अगर आप ये सोचते हो कि जो माइग्रेंट वर्कर आके काम छीन लेते हैं, नहीं, नेगेटिव इंपैक्ट कम होता है कंपेरेटिवली, पॉजिटिव इंपैक्ट ज़्यादा होता है, खासकर इकोनॉमिकली। ठीक है, चलिए नेगेटिव इंपैक्ट में कुछ चीज़ें होती है, डेमोग्राफिक प्रोफाइल वगैरह चेंज हो सकता है अगर बहुत ला-, ज़्यादा लार्ज स्केल माइग्रेशन अगर हो जाती है, आ, जैसे आसाम के अंदर हुई, कुछ regions of West Bengal also, उस केस में डेमोग्राफिक प्रोफाइल चेंज हो जा, हो सकता है। ठीक है, पॉलिटिकल एक्सक्लूजन भी हो सकता है, कई बार माइग्रेंट वर्कर्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन वगैरह होता है, पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह के लिए, वो सबने देखा ही है। आ, कई बार एक कंपटीशन इंक्रीज होता है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो सकता है। आ, ठीक है, आ, तो ये सब इसका नेगेटिव इंपैक्ट भी है। Loss of human capital, yes, so जहाँ से माइग्रेशन हो रही है बाहर की तरफ, तो भैया वहाँ तो ह्यूमन कैपिटल बची नहीं है ना, तो वहाँ पे डॉक्टर्स, वर्कर्स, माइग्रेशन सब शहरों में जा रहे हैं दूसरे स्टेट्स में, तो वो एक बहुत बड़ा नुकसान है इसका। Increase in the some region, slum regions also, तो जो यूजुअली जो पुअर अनस्किल्ड जो लेबरर्स होते हैं, वर्कर्स होते हैं, माइग्रेंट्स होते हैं, वो अब वो जाके भी दिल्ली में फ्लैट थोड़ी ना लेंगे दस हज़ार का, पंद्रह हज़ार का, तो स्लम एरिया वगैरह में एडजस्ट हो जाते हैं, तो स्लम की समस्या बढ़ती है। स्लम में फिर अलग क्राइम, पोल्यूशन कंडीशंस अनहाइजीनिक होती हैं, वो सारी चीज़ें। तो कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हैं, कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी हैं, दोनों आपको एग्जाम में लिखना रहता है। ठीक है जी, चलिए। With over fishing great sea horse bolt from the Coromandel. तो भैया ये जो है इंडिया में गुजरात से लेके वेस्ट बंगाल हक के कोस्टल एरिया में आपको ये सी हॉर्स देखने को मिलता है, लेकिन क्योंकि कोरोमंडल कोस्ट पे।
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ओवर फिशिंग हो रही है, तो ये बेचारे सी हॉर्स जो हैं वहाँ से माइग्रेट होके अभी ओडिशा कोस्ट की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए थोड़ा सा सी हॉर्स आपको पता होना चाहिए है क्या। देखिए सी हॉर्स, ये इसका अगर आप देखें फेस तो ये आपको हॉर्स के जैसा नज़र आ रहा है, हॉर्स है ना, बट ये फिश होती है, it's a type of fish. तो ये दिखती हॉर्स के जैसी है, इसलिए इसका नाम हम लोग ने सी हॉर्स रखा हुआ है, ठीक है। It's a type of fish, देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। काफ़ी डिफरेंट दिखती है ये, क्योंकि ये घोड़े जैसी नज़र आती है। इसका जो मुंह होता है काफ़ी लंबा होता है, लॉन्ग स्नाउट होता है, ठीक है, स्मॉल माउथ होता है, और ये अपराइट स्विम करती है, लाइक ऐसे स्विम करती है, ये मछली की तरह ऐसे स्विम नहीं करती है, ठीक है, खड़ा खड़ा ऐसे स्विम करती है। और ये बहुत अच्छे स्विमर्स भी नहीं होते, मतलब है तो ये fish but they are not good swimmers. तो ये जो दूसरी वेजिटेशन वगैरह होती है ना, उसके साथ अपने आप को अटैच कर लेते हैं और एक जगह से दूसरी जगह पे माइग्रेट करना शुरू कर देते हैं। इसकी एक खास बात ये होती है कि ये जो मेल सी हॉर्स होता है उसकी बॉडी में एक छोटा सा पाउच होता है। तो जब फीमेल हो, जो सी हॉर्स होते हैं, जब अंडे देती है तो उन अंडों को मेल सी हॉर्स के उस पाउच में डाल देती है। बाद में बच्चों को वो सी, जो मेल सी हॉर्स होता है वो कैरी करता है और बच्चों को बर्थ देता है। इसका बड़ा यूनिक सा ही एक ये जो है रिप्रोडक्शन वाला सिस्टम है, ठीक है। ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। शैलो, ट्रॉपिकल और टेम्परेट वाटर्स में ये रहते हैं और आ, आ, मतलब ये, और इनके अंदर बहुत ख़ास ये बात होती है कि वो अपना स्किन का कलर और टेक्सचर वगैरह चेंज कर सकते हैं, तो अपने सराउंडिंग से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं, कैमोफ्लेज कर सकते हैं, ठीक है। They do not have any teeth और स्टमक, इनका पेट वेट नहीं होता है भैया, इसलिए इनको कंटिन्यूसली खाना पड़ता है सर्वाइव करने के लिए, चौबीस घंटे खाते रहते हैं। But because over fishing, habitat loss और ख़ासकर जो चाइनीज़ मेडिसिन, ट्रेडिशनल मेडिसिन है उसमें इसको यूज़ किया जाता है, uh, जिसकी वजह से ओवर फिशिंग इसकी हो रही है। ऑर्नामेंटल पर्पज़ के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है बहुत जगह पे। तो ये थोड़ा सा आपको इसके बारे में आइडिया होना चाहिए, इतना काफ़ी है, ठीक है। अब और ये वल्नरेबल और एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। There are around forty six species of sea horse, जिसमें से कुछ वल्नरेबल हैं, कुछ एंडेंजर्ड हैं, ठीक है। चलिए, Assam's Moidams fit UNESCO requirement for the heritage site. देखिए, अगर किसी कंट्री को, किसी स्टेट को लगता है कि उसके यहाँ पे ऐसी कोई ख़ास चीज़ है जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज के अंदर आ सकती है, तो वो अपना प्रपोजल यूनेस्को को भेजता है। यूनेस्को उसके बाद उसका रिव्यू करता है। रिव्यू करने के बाद अगर यूनेस्को को लगता है कि हाँ भाई ये इसकी क्वालिफिकेशंस हैं, थोड़ी बहुत रिक्वायरमेंट वो फुलफिल कर रही है, तो उसे यूनेस्को जो है अपनी टेक्निकल रिक्वायरमेंट के अंदर डाल देता है। तो उसके बाद उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया जा सकता है, मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो बाद की बात है। तो जो आसाम के अंदर जो पिरामिड जैसे दिखने वाले कुछ स्ट्रक्चर्स हैं जिसे जो है मोइदम्स और मेदाम्स कहा जाता है, ठीक है, इन्होंने यूनेस्को की टेक्निकल रिक्वायरमेंट फुलफिल कर ली है।
इसलिए न्यूज़ में है, ये आपको पता होना चाहिए। आसाम के अंदर मोर देन 90 ऐसे मोदाम्स हैं। देखिए दिखते कैसे हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ऐसे दिखते हैं ये, ठीक है, ये ऐसे दिखते हैं, दे आर लाइक अ पिरामिड्स, ऐसे मिट्टी के जो है वो पहाड़ से बना के रखे हैं इन्होंने। अब ये सोचोगे सर ये क्यों बना रखे हैं, इतना फालतू टाइम किसके पास है। देखिए ये ना ब्यूरियल ग्राउंड्स हैं, ब्यूरियल ग्राउंड्स। अहोम डायनेस्टी थी आसाम के अंदर, जिसने आसाम के अंदर 600 ईयर से भी ज़्यादा जो है वो, अ, जो है वो रूल किया 1820 तक, ब्रिटिशर्स के आने से पहले तक, और बाद में देखो defeated by the Britishers and all that. तो उनके जो राजे रान, राजे राजा हुआ करते थे, रानियाँ हुआ करती थी, किंग्स हुआ करते थे एंड ऑल दैट, उनको यहाँ पे बरी किया जाता था, ठीक है, दबाया जाता, दफनाया जाता था। हालांकि they use to follow Hinduism, और हिंदुइज्म में वैसे तो यू नो जलाने का होता है, कस्टम होता है, बट येस वो लोग जो है वो उसको उनको दबाया करते थे उनका। और they because they use to believe in the next birth also, तो उनका ये मानना था कि नेक्स्ट बर्थ में ये लोग जा सकते हैं, तो इनके साथ जो है इनकी कुछ चीज़ें भी दफना दिया करते थे वो लोग, आ, कुछ ज्वेलरी वगैरह हुआ या कुछ और चीज़ें हुई, कपड़े वपड़े, ताकि वो जब नेक्स्ट लाइफ में जाएंगे आफ्टर लाइफ में तो वहाँ जाकर उनको यूज़ कर सकते हैं। They were beliefs at that point of time. ऐसा इजिप्ट के अंदर भी होता था, वहाँ पे भी पिरामिड हुआ करते थे, है ना, वहाँ पे भी वही राजा रानियाँ हुआ करते थे भाई, वो सब चीज़ें। तो वो थोड़ा आपको यहाँ पे आइडिया होना चाहिए, इसलिए इन्हें कहा जाता है पिरामिड ऑफ आसाम। ये नाम आपने याद रखना है, अहोम डायनेस्टी आपने याद रखना है, ठीक है, उनके किंग्स एंड ऑल दैट। और इनका साइज़ भी डिफरेंट डिफरेंट होता है, कुछ छोटे होते हैं कुछ बड़े होते हैं। जो बड़े होते हैं मतलब वो वहाँ का जो, जो भी रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है उसके पावर और स्टेटस के ऊपर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। देखिए एक चीज़ आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, जो, जो गदाधर सिंह हैं और जो रुद्र सिंघा हैं, इन दो लोगों को छोड़ के हमें नहीं पता बाकी ग्राउंड ये जो पिरामिड है वो किसके हैं। इनके ऊपर सिर्फ नाम लिखा हुआ है, बाकी किसी के ऊपर नाम नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। जो, जो चेराडियो जो है ये वर्ड, ये it's a combination of actually three words, ठीक है, थ्री ताई अहोम वर्ड्स हैं, जिसमें से चे, राई और दियो, चे, राई और दियो। चे का मतलब होता है सिटी, राई का मतलब होता है शाइन और दोई का मतलब होता है हिल, ठीक है। In the short Charaideo means the shining town situated on a hill top. तो जो, जो ताई अहोम जो लैंग्वेज है उसमें इनको जो है चिराडियो कहा जाता है, ठीक है। ये कुछ कुछ चीज़ें बस थोड़ी सी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और it's a place also, Charaideo is also place, eastern Assam के अंदर पड़ता है, ठीक है, जहाँ पर ये बेसिकली पाए जाते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पूरे आसाम में पाए जाते हैं, there are some places in the eastern Assam जिसे हम लोग चिराडियो कहते हैं, ठीक है। चलिए जी, यूनेस्को के बारे में कुछ आइडिया आपको दे देता हूँ। वैसे तो ये पूरा स्टैटिक्स का पार्ट ही है अब तो। यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो भैया पेरिस के अंदर है और 1945 में जो है इसको एस्टेब्लिश किया गया था।
It's a successor of the League of Nation, ठीक है, International Committee on the Intellectual Cooperations, right. और इसके बहुत सारी ये education, natural science, human science, culture, communication वगैरह इन सारी चीज़ों में काम करता है। यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज एजेंसी होती है ये, तो ये आपको आइडिया होना चाहिए। अगर उन्होंने देखिए यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट ना दो तीन कैटेगरी के अंदर होती है वैसे। एक नेचुरल कैटेगरी होती है, एक आपकी जो है आर्कियोलॉजिकल कैटेगरी होती है जिसमें स्ट्रक्चर्स वगैरह वो सब आते हैं, और एक आपकी मिक्स्ड हेरिटेज होती है। जो नेचुरल हेरिटेज की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर Kaziranga national park, Keoladeo Ghana national park, Manas wildlife sanctuary, Nanda Devi national park और the valley of the flowers, Sundarban national park और वेस्टर्न घाट्स और great Himalayan national park Himachal Pradesh के अंदर ये आती हैं आपकी natural world heritage site declared by UNESCO. ठीक है, चलिए जी, उसके अलावा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, that was actually a question in 2015 जिसमें UPSC ने ये पूछा गया था which of the following is the mixed world heritage site in India. India में सिर्फ एक ही ऐसी साइट है जो मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, मतलब वो नेचुरल भी है, वो आर्कियोलॉजिकल भी है, ठीक है, और स्ट्रक्चरल लाइक वो सब कल्चरल भी है। तो नेचुरल और कल्चरल, तो कमेंट सेक्शन में बताओगे तो मज़ा आएगा। ठीक है, कल भी मैंने आपसे सवाल पूछा था और मैंने कहा था जो, जो पर प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी है ना, एक एग्जाम क्वेश्चन पूछा था मैंने आपसे, टर्सरी सेक्टर का बताना था, क्वाटरनरी सेक्टर और क्यूनरी सेक्टर आपको मेरे को बताना था, और मैंने आपको ये कहा था जो बच्चा उसको बताएगा उसको मैं अपनी तरफ से चॉकलेट दूंगा। तो भैया चॉकलेट का पैकेट मैंने रख दिया है लाके, जैसे ही दिल्ली आऊँगा तो आपको इन्फॉर्म करूँगा, और अगर आप में से कोई बच्चे दिल्ली रहते हैं तो मिलें, आपको चॉकलेट आपकी मिल जाएगी। And thank you very much भी है, और आप इधर पार्टिसिपेट करते हो और लेक्चर्स के थ्रू शायद कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही होगी तभी आप पार्टिसिपेट भी करते हो, तो हम कोशिश करेंगे और ज़्यादा एफर्ट यहाँ पे लगाए जाएँ। तो क्वाटरनरी और क्यूनरी सेक्टर बहुत बच्चे ने बताया यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये ये जो क्वाटरनरी क्यूनरी सेक्टर होता है ना, दोनों टर्शरी सेक्टर का पार्ट होते हैं। Tertiary sector which is a service sector, इसके ही सब पार्ट होते हैं क्वाटरनरी और क्यूनरी, ठीक है, जिसमें से इन्हें गोल्ड गोल्ड कॉलर जॉब भी कहा जाता है। तो इसमें फ़र्क क्या है, थोड़ा सा एक सिर्फ एग्जांपल देता हूँ आपको। जो डिसीजन मेकर्स होते हैं, highest level of decision makers होते हैं, वो क्यूनरी सेक्टर में होते हैं, ठीक है। जो नॉलेज सेक्टर में होते हैं वो आपका क्वाटरनरी सेक्टर में होते हैं, नॉलेज सेक्टर में। जैसे मैं आपको टीच कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है, तो ये एक क्वाटरनरी सेक्टर में चला गया, क्वाटरनरी सेक्टर में चला गया। आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, कल को आप IAS बनोगे, आईपीएस बनोगे, ठीक है, कल को आप पॉलिसी मेकर्स बनोगे, आप सेक्रेटरी बनोगे। कुछ लोग हो सकता है आप में से पहले IAS बने, 10 साल जॉब करके फिर रिटायरमेंट लें, किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लें और मिनिस्टर बन जाएं, ऐसा भी हो सकता है। तो अगर आप मिनिस्टर बन जाते हो, आप IAS बन जाते हो, आप पॉलिसी मेकिंग में चले जाते हो, तो आप क्यूनरी सेक्टर में चले जाते हो, highest level of decision making power. किसी कंपनी वगैरह के अंदर जो सीईओज वगैरह होते हैं, मैनेजर्स होते हैं, है ना, मैनेजिंग डायरेक्टर वगैरह होते हैं, वो सब इस सेक्टर के अंदर होते हैं। तो उसी के अंदर बेसिकली कैटेगराइजेशन है, ठीक है जी। अगर हम लोग कल्चरल साइट की बात करें तो इंडिया में इस समय 40 वर्ल्ड हेरिटेज जो है साइट आती हैं टोटल मिला के, जिसमें से 32 कल्चरल हैं, 7 जो है नेचुरल साइट्स हैं और मिक्स्ड है। ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है। अभी जो लेटेस्ट की बात करें तो जुलाई 2021 के अंदर इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर जो साइट थी धोलावीरा, है ना, धोलावीरा को भी इसके अंदर साइट में ऐड किया गया है। पहली जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट थी इंडिया में वो 1983 में ऐड की गई थी, लाल किला कॉम्प्लेक्स जो कि आगरा के अंदर पड़ता है, ठीक है, और इसे आ, किया गया था। ये एक बेसिकली फोर्ट है जो 2.5 kilometre away from the Taj Mahal, ठीक है। आ, ताजमहल में तो लाल किला जो आगरा के अंदर पड़ता है, ठीक है, आगरा फोर्ट जिसको बोला जाता है। उसके अलावा चाइना और इटली में दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट पाई जाती हैं, दोनों के अंदर 55 एंट्री होती हैं। इंडिया की बात करें तो महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज़्यादा हैं, Ajanta caves, Ellora caves, Elephanta caves, Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus वहाँ पे है, Victoria Gothic and the art deco building of the South Mumbai है, ये सब जो है उसके अंदर में आता है, ठीक है। याद, आई होप आपको याद रहेगा ये सब। Carbon stock of the trees in the Africa were over estimated. तो बेसिकली इन लोगों का ये मानना है कि जो अफ्रीका के अंदर सब सब सहारा अफ्रीका के अंदर जो पेड़ पौधे होते हैं, एक पेड़, एक ट्री 50 किलोग्राम ऑफ कार्बन अपने अंदर स्टोर करता है, ठीक है। एवरेज कार्बन स्टॉक जो है एक सिंगल ट्री का इतना रहता है। अब इसके अंदर डिपेंड करता है, ठीक है, 63 किलोग्राम जो कार्बन है वो एक एरिड रीजन वाला पेड़ करता है, 72 किलोग्राम जो है वो एक सेमी एरिड वाला करता है, 98 किलोग्राम कार्बन जो है वो एक सब ह्यूमिड जोन के अंदर एक पेड़ कार्बन को स्टोर करता है, है ना। जो हमारे पेड़ होते हैं ये क्या करते हैं, ये फोटोसिंथेसिस करते हैं ना, ये ये ऑक्सीजन लेते हैं, ये सनलाइट लेते हैं, ये सोइल से न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, वाटर लेते हैं, उन सब चीज़ों का यूज़ करके क्या करते हैं ये उसको उस सी ओ टू वगैरह लेते हैं, ठीक, ऑक्सीजन तो रिलीज़ करते हैं, सी ओ टू लेते हैं। तो इस सी ओ टू को ये अपनी ब्रांचेज में, अपने ट्विग्स में, है ना, इनमें स्टोर कर लेते हैं हमेशा के लिए। बाद में जब हम लोग लकड़ी जलाते हैं तो वही जो स्टोर्ड सी ओ टू होती है वो एटमॉस्फेयर के अंदर रिलीज हो जाती है, which is a green house gas. मतलब जब ये फोटोसिंथेसिस करते हैं तो green house gas which is C O two को स्टोर करते हैं, इनको जब हम लोग जलाते हैं तो वही सी ओ टू रिलीज हो जाती है। इसलिए तो हम लोग बोलते हैं कोल। कोल क्या है? जो पुराने ज़माने में पेड़ पौधे हुआ करते थे जिन्होंने सी ओ टू को स्टोर किया हुआ था, हम उसी सी ओ टू को वापस रिलीज कर रहे हैं, which is a reason for the climate change, because C O two is a very potent greenhouse gas. तो जितने ज़्यादा पेड़ लगाएंगे उतना सी ओ टू स्टोर करेंगे, उसे कहते हैं कार्बन स्टॉक।
स्टॉक का मतलब क्या होता है आपको अच्छे से पता है, it's a simple English term. Stock means something जो आप स्टोर करते हो, ठीक है। तो वो जो है इन्होंने यहाँ पे बताया है। तो जो हमारे फॉरेस्ट होते हैं, ग्रासलैंड्स होते हैं, वेटलैंड्स होते हैं, ओशंस होते हैं, क्योंकि ओशंस के अंदर भी बहुत ज़्यादा फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, वो भी सी ओ टू को स्टोर करते हैं बिकॉज वो भी फोटोसिंथेसिस करते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस कार्बन और भी बहुत सारी चीज़ों में स्टोर्ड होती है, जैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, डेड ऑर्गेनिक मैटर होता है, इनऑर्गेनिक जैसे सोइल, रॉक, सेडिमेंट्स वगैरह यहाँ पे भी स्टोर होता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएँ और सी ओ टू के स्टॉक को बढ़ाएँ, ठीक है, वही बेसिकली इन्होंने यहाँ पे कहा है। चलिए, Why is the tribal panel upset with the environment ministry over forest rights? देखिए आपको मैं बताता चलूँ, अभी सरकार ने फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल 2022 रिलीज़ किए थे और जिसमें के अंदर कुछ ऐसे प्रोविजंस थे आ, जो कि ट्राइबल लोगों को और जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं उनके राइट्स को वायलेशन कर रहे थे, ठीक है। देखिए यार, जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, ठीक है, जो शेड्यूल्ड ट्राइब तो ट्राइब्स वहाँ पे रहते हैं, वो हज़ारों सालों से वहाँ पे रह रहे हैं फॉरेस्ट जंगलों के अंदर, है ना। उनका बेचारा पूरा ज़िंदगी जंगल के आसपास ही चलता है, खाना पीना, उनका एम्प्लॉयमेंट वगैरह, खेती बाड़ी, फूड, सब कुछ फॉरेस्ट से चलता है। तो अगर आप उनसे वही राइट छीन लोगे तो भैया कैसे काम चलेगा। तो हुआ ये कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल 2022 जब बनाए गए, इसके अंदर क्या प्रोविज़न था? इसके अंदर सबसे कंट्रोवर्शियल प्रोविज़न ये था कि अगर किसी कंपनी को या फिर सरकार को अगर कोई फॉरेस्ट लैंड को नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए यूज़ करना है तो इनिशियल स्टेज में उसको ग्राम पंचायत की परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। देखिए, एक किसी भी प्रोजेक्ट की कई सारी स्टेज होती हैं, स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 एंड ऑल दैट। तो सबसे शुरुआती स्टेज होती है वो स्टेज 1 होती है, जब वो काम शुरू होता है। तो इन्होंने ये कहा कि स्टेज 1 में किसी की परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप आराम से अपने प्रोजेक्ट को शुरू कर सकते हो। तो जैसे मान लो टाटा वाले कोई कोई केमिकल फैक्ट्री बना रहे हैं, इनिशियल परमिशन मत लीजिए, एक बार काम शुरू कर दीजिए, बाद में हम लोग देख लेंगे। स्टेज 2 और स्टेज 3 पे आप परमिशन ले लीजिए। इस कंट्रोवर्शियल प्रोविज़न के अगेंस्ट में जो हमारा एसटी कमीशन है उसने उसका झगड़ा हो गया एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री के साथ। वो लोग सुप्रीम कोर्ट भी चले गए और उन्होंने सरकार से भी आंसर यहाँ पे मांगा है। उन्होंने कहा कि this is a complete violation of forest rights act 2006। According to 2006 act, it is mandatory for the government to take prior approval of the Gram Sabha before starting any development project. ग्राम सभा को अगर लगता है कि प्रोजेक्ट की मंजूरी दी जा सकती है तो वेल एंड गुड है, अगर उसको नहीं मिलेगी। काफ़ी अच्छे राइट्स दिए गए थे 2006 वाले के अंदर, बाद में इसको जो है 2-3 बार इसको अमेंड भी कर दिया गया, ठीक है। तो ये बनता है पूरे का पूरा मामला। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा।
उसके अलावा जो कलेक्टर्स होते हैं, कलेक्टर को भी कुछ एक्स्ट्रा पावर यहाँ पे दे दी गई है कि उसको आ, कोई इंडिविजुअल क्लेम एंटरटेन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। फॉरेस्ट लैंड को आप आसानी से जो है डाइवर्ट कर सकते हो। एक प्रोविज़न वैसे इन्होंने यहाँ पे एक और भी दिया है, कितना इफेक्टिव होगा तो भगवान जाने। जैसे मान लो यहाँ पे कोई स्टेट है, जैसे मान लो यहाँ पे मेघालय है, ठीक है, सपोज मेघालय का जो फॉरेस्ट कवर है वो फोर्टी परसेंट है और यहाँ पे साथ में हरियाणा है। हरियाणा का forest cover is like suppose only five percent, which is around five percent only, three to five percent ही है। तो मेघालय में अगर कोई कंपनी अगर किसी फॉरेस्ट लैंड को नॉन फॉरेस्ट में कवर कर रही है, मान लो थाउजेंड एकड़, थाउजेंड एकड़ लैंड को मेघालय में वो लोग अपने फैक्ट्री लगा रहे थे, तो सरकार का ये कहना है कि इतने ही एकड़ ज़मीन उस कंपनी को उस स्टेट में लगानी पड़ेगी, उस स्टेट में लगानी पड़ेगी जहां का फॉरेस्ट कवर ट्वेंटी परसेंट से कम होता है, कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे इतनी ज़मीन कहाँ से आएगी वो भगवान जाने, वो भगवान, उसका सरकार ने नहीं बताया, ठीक है, कि वो कहाँ से लाएंगे, उस, फिर उसके लिए फिर किसको घर से निकालेंगे बाहर, ठीक है, तो वो भी तो बड़ी बात है ना। तो ये कुछ कुछ चीज़ें इसके अंदर आपने देख सकते हो। National commission for the scheduled tribes, ये जो है सेल्फ स्टडी के लिए मैंने आपका कंटेंट यहाँ पे डाल दिया है। पुराना सा कंटेंट है, मैंने वहीं से उठा के इसको एज इट कॉपी पेस्ट कर दिया, तो नया इसमें ऐसा कुछ है नहीं है, ठीक है। तो यही था आज का आर्टिकल। एक दो छोटे छोटे और साइंस वाले लगे मुझे, खास नहीं, कॉम्प्लिकेटेड से ज़्यादा थे, ठीक है, वो खास चीज़ मुझे लगी नहीं, इतना ही लगा मुझे। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में तो कमेंट आपने करना ही करना है, अटेंडेंस आपने दे देनी है। बाकी दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है, लाइक करें, कमेंट करें, क्योंकि देखो शेयरिंग इज़ केयरिंग ना, प्यार मोहब्बत और नॉलेज जितना बांटते हैं ना भैया, उतना ही ज़्यादा जो आपका बढ़ता है, कम नहीं होता है। हाँ, पैसा बांटो या ना बांटो, नॉलेज और प्यार इसको बांटने में कमी नहीं आनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।